हेलो गाइस, मैं हूं kaif nois tech से और ये है Redmi Note 13 Pro Plus। बहुत बड़ा नाम है, पर सही में उतना बड़ा काम है क्या? क्योंकि अब इसका प्राइस भी उतना ही बड़ा हो गया है। ये है बत्तीस हजार रुपए का फोन, कार्ड डिस्काउंट के बाद आपको थर्टी थाउजेंड में पड़ेगा। बट क्या एक Redmi Note वाला फोन तीस हजार का price bracket डिजर्व करता है? हमने इसको लास्ट छह सात दिन यूज कर लिया है। आपके वीडियो देखने तक एक से दो दिन और हो जाएंगे, तो प्रॉपर एट टू नाइन डेज का एक्सपीरियंस इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले भाई Xiaomi ने यहाँ पे एक सही काम किया है, बॉक्स के अंदर आपको 120 वाट का चार्जर दिया है। एंड दूसरी एक और अच्छी बात, यहाँ पे जो कवर दिया सिलिकॉन वाला, वो एक्चुअल में काम का कवर है, वो ट्रांसपेरेंट कवर नहीं है जो पीला पड़ जाता है, एक अच्छा ब्लैक कलर का कवर है जो कभी पीला नहीं पड़ेगा। पर अगर आपने लेदर वाला वेरिएंट लिया जो आपको दिखाना है तो वो ब्लैक कलर का कवर उसके लुक्स को थोड़ा सा छुपा देगा। मेरे पास ये व्हाइट कलर है इसलिए मुझे वो कवर काफी सही लगा। अब एक चीज मुझे Xiaomi से कंप्लेन है, अगर आप ऑफलाइन मार्केट से Redmi का फोन खरीदने जाओगे तो भाई ये लेदर वाला वेरिएंट मिलता ही नहीं है। वो लोग पता है क्या बोलते हैं, टू फिफ्टी सिक्स जीबी में लेदर वेरिएंट आया ही नहीं हमारे पास, हमको सिर्फ ये व्हाइट एंड ब्लैक वाले कलर्स दिए। क्यों? क्योंकि वो लोग चाहते हैं लेदर वाला वेरिएंट ज्यादा ऑनलाइन सेल हो। एंड दूसरी चीज, अगर आपको लेदर वेरिएंट जल्दी चाहिए देन आपको हायर वाला वेरिएंट खरीदना पड़ेगा, जिसके लिए आपको एक दो हजार रुपए और इन्वेस्ट करने पड़ेंगे। मेरे बाजू में बंदा था जिसको लेदर वाला वेरिएंट चाहिए था, तो उसने ट्वेल्व टू फिफ्टी सिक्स वाला वेरिएंट लिया, हमने एट टू फिफ्टी सिक्स लिया, क्योंकि भाई हमें वो लेदर वाला वेरिएंट इतना मैटर नहीं करता, हमें तो रिव्यू के लिए ही चाहिए था। ये जो Redmi ने ये ब्लॉक डिजाइन दिया इस बार एक्चुअल में इस फोन को एक अच्छा लुक देता है। व्हाइट वाले कलर में ऊपर हल्का सा ग्रे, थोड़ा सा एक कैरेक्टर तो देता है इस फोन को। Redmi का ब्रांडिंग है, फ्लैश लाइट एंड दो सौ मेगापिक्सल कैमरा लिखा है, लेंसेज ऊपर दिया भाई Corning Gorilla Glass Victus, जो एक बहुत अच्छी बात है एंड इस price bracket में दूसरा ब्रांड नहीं देता है। फोन का वेट भी बहुत ज्यादा नहीं है, दो सौ पाँच, दो सौ छह ग्राम्स के आसपास है, तो इन हैंड फील अच्छा हो जाता है। एंड वेट डिस्ट्रीब्यूशन भी फोन का काफी ठीक है, कोई इशू नहीं देता है। बट मुझे इस फ्रेम को देखने के बाद एक थोड़ा सा डाउट है, मुझे ऐसा लग रहा है एक साल बाद, दस महीने बाद इसमें डिस्कलरेशन हो सकता है। अब वो तो भाई टाइम के साथ ही पता चलेगा, फिलहाल हमें नहीं पता चल पा रहा है। May be long term review जब करेंगे इस फोन का तब पता चलेगा। बटन प्लेसमेंट से काफी सही है, मेरी एक उंगली प्रॉपरली लॉक बटन भी पहुंच पाती है एंड वॉल्यूम बटन भी पहुंच जाती है। नीचे आपको टाइप सी का पोर्ट है जो टू पॉइंट ओ वाला पोर्ट है, एक सिम ट्रे दी गई है एंड ऑफकोर्स स्पीकर दिया गया है एंड ऊपर आपको दूसरा स्पीकर दिया गया है and secondary noise cancellation mic and IR blaster भी दिया है, तो अगर आपको एसी टीवी कंट्रोल करना है आप कर सकते हो। बाकी लेफ्ट साइड एकदम ही क्लीन दिया है। इन हैंड फील फोन का मुझे बहुत ज्यादा अच्छा लगा क्योंकि यहाँ पे कर्व डिस्प्ले है, आगे से कर्व पीछे से कर्व, जिसके कारण अच्छा लगता है। पीछे कौन सा वाला ग्लास है ये Redmi ने नहीं बताया। अब जैसे मैंने बताया Corning Gorilla Glass Victus है तो ये आपको ड्रॉप से बचाएगा, ये एक प्लस पॉइंट है। बट ये कर्व डिस्प्ले है इसलिए एक माइनस पॉइंट भी है। कर्व डिस्प्ले जनरली ज्यादा टूटने के चांसेस बढ़ा देता है, इसके लिए मैं आपको सजेस्ट करूंगा एक अच्छा वाला गार्ड लगा के रखना है। एंड गार्ड लगाने का एक और रीजन ये है कि ग्लासेस जितने ज्यादा स्ट्रॉन्ग होते हैं ना उतना जल्दी स्क्रैचेस भी लगते हैं उनके ऊपर। अब इसके डिस्प्ले पे आओ तो ये एक top notch high quality display, six point six seven inch का डिस्प्ले, वन पॉइंट फाइव की रेजोल्यूशन है, वन ट्वेंटी हर्ट्ज है, एकदम स्मूथ मस्का चलता है। अठारह सौ की ब्राइटनेस है, आउटडोर ब्राइटनेस भी बहुत अच्छी है प्राइस के हिसाब से। बट अगर आप एकदम से आउटडोर जाते हो जब बहुत ज्यादा धूप है तो इसका जो ऑटो ब्राइटनेस है ना वो किक इन होने में थोड़ा सा टाइम लगता है, मतलब ब्राइटनेस बढ़ाने में मे बी आठ से दस सेकंड तक कभी कभी लग जाते हैं, उसके बाद ये ब्राइटनेस को धीरे धीरे ऊपर ले जाता है। ये एक सही में काफी अच्छा हाई क्वालिटी पैनल है। नेटफ्लिक्स पे आप H D R content, Dolby Vision content सब कुछ देख सकते हो। काफी एज टू एज है, बेजल्स काफी छोटे हैं। ओवरऑल ये डिस्प्ले डेफिनेटली एक अच्छा डिस्प्ले यानी महंगा डिस्प्ले लगता है यूज करने में। इसका जो फिंगरप्रिंट स्कैनर है वो थोड़ा सा नीचे है, मुझे ऐसा लगता है थोड़ा सा और ऊपर रहता था ज्यादा अच्छा रहता क्योंकि थोड़ा सा बड़ा फोन है। बाकी रीचेबिलिटी ठीक है, पहुंच जाती है उंगली, ऐसे कोई प्रॉब्लम नहीं है, फटाफट फोन अनलॉक भी हो जाता है। ये अच्छी बात है कि इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर दिया। उसके बाद डुअल स्टेरियो स्पीकर्स भी काफी पावरफुल है अगर आप यूज कर रहे हो। Proper left and right channel का सेपरेशन होता है, अच्छी प्रॉपर आपको ऑडियो मिलेगी। यहाँ पे मैं हैप्टिक से इतना ज्यादा इंप्रेस नहीं हुआ, ठीक ठीक हो। कई बार तो ऐसा होता भी है फोन जब पॉकेट के अंदर है मुझे पता नहीं चल रहा है वाइब्रेट हो रहा है। मुझे ऐसा लगता है थोड़ा सा रेडमी को यहाँ पे हैप्टिक्स इंप्रूव करने चाहिए थे। एंड एक चीज मैं बता देता हूँ, अगर आपको थोड़े से बेटर हैप्टिक्स टाइपिंग के समय चाहिए तो जी बोर्ड यूज करो, Xiaomi का कीबोर्ड इतना ज्यादा अच्छा नहीं है। यहाँ मिल जाती है आपको IP68 की रेटिंग। ये पानी में जा सकता है, पानी में काफी देर रख सकते हो, स्विमिंग के लिए लेके जा सकते हो, कोई इशू नहीं है, ऐसा Xiaomi का बोलना है। पर एक चीज याद रखना, कोई भी ब्रांड आपको वाटर डैमेज पे वारंटी क्लेम नहीं देगा, इस चीज से थोड़ा सा बचकर रहना। इतना तो है मन में थोड़ी सी अश्योरिटी रहती है कि हाँ ये आईपी रेटेड फोन है तो ये पानी से जल्दी डैमेज नहीं होगा, तो हम गीले हाथों से भी थोड़ा फ्री माइंड यूज कर पाते हैं। अब परफॉर्मेंस पे आ जाओ तो यहाँ मिल जाता है आपको Dimensity 7200 Ultra. अब जैसे Xiaomi ने आईपी रेटिंग ली, आपको Corning Gorilla Glass Victus दिया, वहां पे थोड़ा प्रीमियम फीचर्स के ऊपर खर्चा किया, इसलिए Xiaomi ने हल्का सा प्रोसेसर के ऊपर कॉम्प्रोमाइज किया, हल्का सा, मतलब ऐसे नहीं कि ये कोई अंडर पावर्ड चिप है, एक डेफिनेटली पावरफुल चिप है। एंटूटू स्कोर्स देखोगे तो सात लाख दस हजार के आसपास आएंगे, ग्यारह सौ छब्बीस सौ के गीकबेंच स्कोर्स मिल जाएंगे आपको, जो एक डिसेंट है। इस प्राइस ब्रैकेट में definitely iQOO Neo seven Pro eight plus gen one के साथ आ जाता है। वन प्लस का Nord 3 देखोगे तो वहां आपको डेफिनेटली बेटर चिप मिल जाएगा, बट ये फोन आपको IP rating, Corning Gorilla Glass, 200 megapixel camera, जिसके कारण थोड़ा सा प्रोसेसर पे कॉम्प्रोमाइज किया। ये आपके डे टू डे टास्क आराम से कर देगा। गेमिंग कर रहे हो हायर सेटिंग्स पे भी गेमिंग कर सकते हो, ऐसा नहीं कि नहीं है। हीटिंग भी इतना ज्यादा देखने मुझे नहीं मिली, अच्छी परफॉर्मेंस यहाँ पे, but of course not super powerful. उसके बाद यहाँ पे आपको आठ जीबी की रैम दी, दो सौ छप्पन जीबी की यूएफएस 3.1 स्टोरेज है मेरे ये बेस वेरिएंट में। अब मुझे एक कंप्लेन है, ये आठ जीबी रैम है, चार जीबी वर्चुअल रैम एक्सपेंशन है, फिर भी कई बार मुझे रैम मैनेजमेंट इतना अच्छा नहीं मिला है। मुझे ऐसा लगता है ब्रांड को यहाँ पे थोड़ा सा ऑप्टिमाइज करने की अभी जरूरत है अपडेट्स के थ्रू। ये आठ जीबी रैम मेरे हिसाब से इनफ होना चाहिए, बारह जीबी की मुझे सच में जरूरत नहीं, मैंने आज तक किसी फोन में बारह जीबी की मुझे जरूरत नहीं पड़ी है एंड मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ इसमें भी नहीं पड़े, बट आठ जीबी बहुत होता है। और उसके बाद चार जीबी अगर आप जो नाम का वर्चुअल रैम एक्सपेंशन दे रहे हैं उसके बाद तो पड़नी नहीं चाहिए। चिप के कारण यहाँ पे आपको डिसेंट बैटरी लाइफ भी मिल जाएगी, मतलब पांच हजार एम एच की यहाँ पे बैटरी है एंड ये पूरा दिन आपका आराम से निकाल सकता है। मॉर्निंग में आठ नौ बजे जब घर से निकलता हूँ इसको फुल चार्ज करके निकलता हूँ एंड रात में जब घर आता हूँ नौ दस बजे फिर भी इसमें बीस पच्चीस तीस परसेंट ऐसे बैटरी बचती है। रात में बारह एक बजे तक जब तक यूज करते करते हम सोते हैं उस समय भी इसमें दस पंद्रह परसेंट बैटरी बची जाती है। स्क्रीन ऑन टाइम भाई Xiaomi वाले, यहाँ पे आपको कोई सेटिंग में स्क्रीन ऑन टाइम देखना नहीं मिलता है। ये मेरा सबसे बड़ा कंप्लेन है। मुझे एक्चुअली भाई वेलबींग सेटिंग्स में जाके वहां पे एक डैशबोर्ड नाम की सेटिंग है, वहां पे अंदर जाके स्क्रीन ऑन की फोटो लेनी पड़ी और वो भी थोड़ा सा वेग हो जाता है, क्योंकि रात में हम यूजुअली बारह के बाद फोन को चार्ज करते हैं तो वो स्क्रीन ऑन टाइम नए दिन का भी काउंट हो जाता है, पूरा दिन का उसकी बसड़ मच जाती है। बट मैं आपको इतना बोल सकता हूँ, आपको फाइव प्लस आवर्स का स्क्रीन ऑन टाइम में फोन दे देगा, आपको मैं इतना तो प्रॉमिस कर ही सकता हूँ। एक सौ बीस वॉट का चार्जर है, एक सौ बीस वॉट. जितनी देर में आप नहा के तैयार होंगे ना उतनी देर में फोन चार्ज हो जाएगा, बीस बाईस मिनट लगते हैं इसको हार्डली चार्ज होने में। एंड अब अगर मैं इस फोन से रिलेटेड मेरा सबसे बड़ा कंप्लेन, एक्चुअली Xiaomi के फोन में मेरा सबसे बड़ा कंप्लेन रहता ही है, वो है सॉफ्टवेयर। यहाँ पे एक तो एंड्रॉइड थर्टीन दिया, MIUI फोर्टीन बेस्ड है। क्यों एंड्रॉइड फोर्टीन नहीं दिया भाई? ये एक नया फोन है, फोन आना शुरू हो गए फोर्टीन के साथ, Xiaomi वाले थर्टीन पे अटके हुए। प्रॉमिस कर रहे हैं आपको तीन साल के अपडेट मिलेंगे, मतलब फोर्टीन, फिफ्टीन, सिक्सटीन। एक्चुअल में फोर्टीन के साथ ही आ रहा था, फिफ्टीन, सिक्सटीन, सेवनटीन आपको मिलना था। तो टेक्निकली देखा जाए तो यहाँ पे आपको दो ही अपडेट मिलेंगे, फिफ्टीन एंड सिक्सटीन। फोर्टीन के साथ तो ऑलरेडी आना चाहिए था। हाइपर ओएस भी फोर्टीन के साथ आएगा, फिलहाल हाइपर ओएस भी नहीं दिया। मतलब भाई ये पोको वाले अच्छा काम कर रहे हैं इनसे, वहां पे आपको ऑलरेडी हाइपर ओएस दे रहे हैं Poco X six Pro X six series में। अब यहाँ पे ये फोन हाइपर ओएस फिलहाल तो नहीं आया, MIUI है, भर भर के ब्लोटवेयर मिलेगा, बहुत भर भर के कचरा मिलेगा जिसको आप अनइंस्टॉल तो कर सकते हो। बट एक बात सोचो, जब आप तीस हजार रुपए थोड़ा सा एक प्रीमियम कैटेगरी में जाते हो तो वहां पे क्या आप सही में ब्लोटवेयर एक्सपेक्ट करोगे या एक थोड़ा सा मीडियोकर सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस चाहिए आपको? मेरे हिसाब से तो नहीं। वहां पे आप चाहोगे थोड़ा सा मुझे क्लीनर एक्सपीरियंस चाहिए, थोड़ा सा अच्छा एक्सपीरियंस चाहिए, इसीलिए Xiaomi ने ये चीज में थोड़ी सी गड़बड़ की है। एंड ये चीज को वो लोग ना हाइपर ओएस में एटलीस्ट थोड़ा सा सुधार लेनी चाहिए। कॉलिंग एक्सपीरियंस मेरा अच्छा था, सामने वाले को प्रॉपर आवाज जाती है, आ जाती है। उसके बाद यहाँ पे जो ईयरपीस है ये थोड़ा आप हंड्रेड परसेंट वॉल्यूम पर नहीं सुन पाओगे, थोड़ा सा ज्यादा लाउड है, आपके आजू बाजू वालों को भी पता चल जाएगा अगर आप अपनी गर्लफ्रेंड से गुलू गुलू कर रहे हो तो इस बात का थोड़ा सा ध्यान रख लेना। कैमरा की बात करूँ तो देखो दो सौ मेगापिक्सल का सेंसर तो दिया, जो एक बहुत बड़ा सेंसर है, अच्छी बात है, बट जो दूसरे सेंसर है ना उन पे बहुत कॉम्प्रोमाइज किया। आठ मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड, दो मेगापिक्सल का कचरा मैक्रो, जो मेरे हिसाब से होना ही नहीं चाहिए था। एंड एक्चुअल में यहाँ पे थर्टीन मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड दिया रहता था, जिसके कारण अल्ट्रा वाइड फोटोज कॉम्प्रोमाइज आती है, इतनी ज्यादा शार्प नहीं लगती है। अच्छी फोटोज आती है, ऐसा नहीं डे लाइट में ले रहे हो तो आपका काम हो जाएगा, बट लो लाइट की तरफ जाओगे वहां पे सफर कर जाएगा पहली बात तो। उसके बाद जूम भी करके देखेंगे तो कई जगह आपको डिटेल्स की कमी दिखेगी। मेन कैमरा की बात को definitely one of the best camera है ये इस प्राइस के हिसाब से, बहुत अच्छी फोटोज ले रहा है, बहुत अच्छी स्किन टोन्स के साथ। एंड मुझे एक चीज यहाँ पे Xiaomi की अच्छी लगी, वो लोग ने इस बार ओवर सैचुरेशन नहीं किया फोटोज के अंदर, बहुत ज्यादा कलर्स को पॉप नहीं किया, बूस्ट नहीं किया जबरदस्ती का, जो एक्चुअल में कलर्स हमारी आंखों से दिखते हैं ज्यादातर उसको वैसा मेंटेन करने की कोशिश की गई है। दो सौ मेगापिक्सल की फोटो में अच्छी डिटेल्स मिल जाती है, डायनामिक रेंज अच्छा है, कभी कभी थोड़ा सा डायनामिक रेंज में गड़बड़ होती है इस फोन से। एंड स्पेशली मैंने उन फोटोज में देखा जहाँ पे एक ह्यूमन सब्जेक्ट है एंड डायनामिक रेंज थोड़ा सा डिफिकल्ट है, वहां पे डायनामिक रेंज की गड़बड़ के कारण स्किन टोन में भी हल्की फुल्की गड़बड़ हो जाती है। पर ओवरऑल फिर भी एक डेफिनेटली अच्छा कैमरा है ये। इसका कैमरा की एक अच्छी चीज है, इसका जो एफ वन पॉइंट सिक्स फाइव का एपर्चर है ना, उसके कारण नॉर्मल फोटोज जब आप क्लोजअप में लेते हो ना, आपको एक नेचुरल डेप्थ ऑफ फील्ड मिलता है बिना पोर्ट्रेट मोड के। एंड पोर्ट्रेट मोड अगर आप यूज करते हो तब डेफिनेटली आपको बहुत अच्छा बैकग्राउंड ब्लर मिलेगा। एज डिटेक्शन काफी हद तक मैनेज कर लेता है। कभी कभी जहां मैंने बात किया थोड़ा सा डिफिकल्ट एच डी आर शॉट्स होते हैं, वहां कभी कभी स्काई ये सब में गड़बड़ होती है, बट फिर भी ओवरऑल अच्छी फोटोज। नाइट मोड सरप्राइजिंगली मुझे यहाँ पे पसंद आया, जहां पे कलर्स डल दिखने चाहिए ये उन कलर्स को थोड़ा सा बूस्ट करता है, आपको अच्छे पॉपी कलर्स दिखाता है, देखने में अच्छे लगते हैं, बहुत ज्यादा ओवर एक्सपोज नहीं करता है एंड काफी हद तक नॉइस को कम कर देता है, तो ओवरऑल फोटो को दिखने में काफी सही बनाता है। एक कंप्लेन, यहाँ पे फोर के सिक्सटी एफ इस वीडियो का ऑप्शन नहीं दिया, सिर्फ 4K 30 FPS। भाई ये मेरे हिसाब से एक केपेबल फोन है 4K 60 FPS जो होना चाहिए था। एंड फ्रंट कैमरा को लिमिट कर दिया 1080 60 FPS पे, जो फ्रंट कैमरा मेरे हिसाब से 4K recording capable होना चाहिए। 16 मेगापिक्सल का कैमरा है ये एंड अच्छी फोटोज ये भी ले लेता है। हल्का फुल्का डायनामिक रेंज का इशू मुझे सारे ही लेंसेज में दिख, फिर भी फ्रंट कैमरा अच्छी फोटो अच्छे पोर्ट्रेट शॉट्स ले रहा था। In terms of camera definitely Redmi ने जैसा एडवर्टाइज किया है अच्छा कैमरा है, बट ये जो बाकी की जो ऑलमोस्ट यूजलेस लेंसेज दे दी, मुझे ऐसा लगता है रेडमी ने थोड़ा सा इनके ऊपर काम करना चाहिए था एंड इनको थोड़ा सा इंप्रूव कर लेना चाहिए था। अगर ये फोन बिफोर डिस्काउंट 30 का रहता था एंड आफ्टर डिस्काउंट 28 का, मतलब 2000 रुपए और कम रहता है इसका प्राइस, ये एक ज्यादा बड़ा कॉम्पिटिटर बन जाता था मार्केट में एंड तब मैं इसको बोल सकता था ये एक बहुत अच्छी डील है। अभी मुझे थोड़ा सा एक्सपेंसिव लग रहा है एंड लोगों के दिमाग में मेंटालिटी Redmi Note phone के लिए हम तीस हजार रुपए दे, ये थोड़ा सा ज्यादा हो गया मेरे हिसाब से, सही में ज्यादा हो गया। अगर आपको एक सुपर पावरफुल फोन चाहिए जहां एकदम आप गेम खेलोगे, एडिटिंग करोगे या फिर आप व्लॉगिंग करो फ्रंट कैमरा में जहां पे 4K का ऑप्शन नहीं है, देन इस फोन को मत लेना। पर अगर आपको प्रीमियम फीचर्स चाहिए जैसे आईपी रेटिंग हो गई या Corning Gorilla Glass Victus हो गया, 200 मेगापिक्सल कैमरा, एक वेगन लेदर का बैक का ऑप्शन है आपके पास, फास्ट चार्जिंग के ऑप्शन है, देन आप इस फोन को ले सकते हो क्योंकि ये बाकी चीजों में बैलेंस्ड आउट है ये फोन डेफिनेटली। बाकी इसको बाय करने की लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। एंड आपको क्या लगता है इस फोन के बारे में मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। गाइस आज की वीडियो के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आई तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। हम आपको मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.